हेलो गेमर्स, क्या हाल चाल, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से माइनक्राफ्ट की दुनिया में। तो हम वुडलैंड मेंशन को रेड करके एक लंबे सफ़र के बाद वापस आ चुके हैं अपने कासल पर। एंड अगर आपने वुडलैंड मेंशन रेड की वीडियो नहीं देखी है तो आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगी। तो हमें ज़्यादा कुछ खास सामान तो नहीं मिला एंड रास्ते में भी कुछ गांव लूट के आया हूँ मैं। एंड जो ब्रोकन नेदर पोर्टल होता है वहाँ पे भी हमें गोल्डन कैरेट्स मिली हैं। तो ठीक ठाक मिले हैं सामान अपने को, ज़्यादा कुछ स्पेशल कुछ भी नहीं मिला है। शवल्स मिले हैं, पिकेक्स मिली है एंड सबसे स्पेशल एक चीज़ मिली है वो है टोटेम ऑफ अनडाइंग। अनडाइंग ही होता है ना, अभी देखते हैं नाम। तो वो इसके अंदर पड़ा हुआ है अपने एंडर चेस्ट के अंदर, टोटेम ऑफ अनडाइंग। तो चार मिले हैं हमें, बुक मिली है, एक, एक म्यूजिक डिस्क मिली है, कुछ पॉट्स और रेड कलर के कारपेट लेके आया हूँ एंड सिक्सटीन एमरल्ड्स मिले हैं। तो ओवरऑल ठीक रहा है। तो इन सब सामान को मैं जमाता हूँ एंड अपन बनाने वाले हैं आज अपना iron farm, तो उसकी मैं तैयारी करता हूँ और जल्दी आपसे मिलता हूँ। ओके गाइज, तो आज हम बनाने वाले हैं अपना iron farm. तो उसके लिए बहुत सारे रिसोर्सेज की ज़रूरत है एंड सारे रिसोर्सेज मैंने ट्राई किया है कलेक्ट कर लूँ मैं एक बार में ही। तो कलेक्ट तो कर लिए हैं, हो सकता है बीच में कमी पड़ जाए तो अपन बीच में वापस आना पड़ेगा कासल के अंदर। एंड हमें जो iron farm बनाना है अपने विलेज से सौ ब्लॉक दूर बनाना है। तो मैंने जगह देख रखी है कहाँ बनाना है, कैसे क्या करना है। तो यहाँ पे बनाने वाले हैं हम अपना iron farm. तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए फटाफट से। ऑलराइट गेमर्स, तो आपको सामने दिख रहा होगा एक घर बना हुआ। तो मैं यहाँ पे दो विलेजर्स को लेके आया हूँ एंड यहाँ पर मैंने ट्वेंटी बेड्स रखे हैं। तो जल्दी से विलेजर्स बड़े हो जाएं, तो क्योंकि हमें ट्वेंटी विलेजर्स चाहिए होंगे। एंड काम चल रहा है इनका बराबर से, कोई दिक्कत नहीं है। दो बेबीज़ हो चुके हैं, तो टोटल ट्वेंटी विलेजर्स चाहिए। एंड मैं सारे वहाँ से नहीं ला सकता क्योंकि भाई सारे वहाँ ख़त्म हो जाएंगे मेरे, और ट्रेड भी कर रखी है उनसे। तो हमें चाहिए एकदम फ्रेश न्यू विलेजर्स। एंड भाई जल्दी से बड़ा हो जा, मेरी शक्ल मत देख। हाँ, तो ट्वेंटी विलेजर्स ट्वेंटी बेड्स पड़े हुए हैं। देखते हैं अगर कोई निट विट और निकल गया तो एक आधा बेड एक्स्ट्रा भी लगाना पड़ सकता है, तो वो भी ध्यान में रखना अगर आप भी ये iron farm बना रहे हो। एंड ये iron farm पूरा रिसर्च करके मैं बना रहा हूँ, तो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। पूरी रिसर्च की है मैंने। अगर आप भी ये iron farm बना रहे हो तो एक बात ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं सारी छोटी छोटी चीज़ें भी इसमें बताने वाला हूँ, क्या आपको प्रॉब्लम आ सकती है क्या नहीं आ सकती है। तो ओके गाइस, तो सबसे पहले आपको एक थ्री बाई थ्री एरिया तोड़ना है एंड टू यहाँ पे ब्लॉक्स तोड़ने हैं जहाँ पे अपन अपना चेस्ट रखेंगे। एंड थ्री बाई थ्री में नाइन होपर्स रखने वाले हैं अपन। तो सबसे पहले दो चेस्ट लगा दीजिए ये एक यहाँ पर एंड दूसरा यहाँ पे। तो चेस्ट हो चुका है कंप्लीट। इसके अंदर होपर्स के थ्रू अपने जो आयरन्स आएंगे, तो आएंगे भाई, इस बार ज़रूर आएंगे। लास्ट टाइम तो थोड़ा जावा वाला दिक्कत हो गई थी, तो आपको होपर्स लास्ट टाइम मैंने कनेक्ट नहीं किए थे, बट अब मैं समझ चुका हूँ कैसे क्या करना है। तो बैठ के चेस्ट के साथ कनेक्ट करिए और एक होपर के पीछे दूसरा होपर लगा दीजिए, तो आपके जो होपर्स हैं कनेक्ट हो जाएंगे। अगर आप खड़े खड़े लगाओगे तो कनेक्ट नहीं होंगे। तो ये हो चुके हैं होपर्स का काम डन। अब आपको चाहिए ग्लास, तो ग्लास आपको लगाने हैं इसके कॉर्नर कॉर्नर्स पर, पूरा इसको पैक करना है। तो एक बार तो आप ऐसे लगा दीजिए, यहाँ पे इसके ऊपर लग जाएगा, पूरा पैक होना चाहिए। आप कॉर्नर में नहीं लगाओगे तो भी थोड़ी डिज़ाइन अच्छी आएगी। तो ठीक है, खुल रहा है चेस्ट तो। तो इसको चारों तरफ लगाने के बाद आपको फोर लेयर तक चेस्ट लगाने हैं एंड जो फिफ्थ लेयर होगी वहाँ पे आपको लगाना है एक स्टोन, जो भी आप हार्ड स्टोन जो भी लगाना चाहो, कोबल स्टोन, ब्रिक लगाना चाहो, जो आपको अच्छा लगे। तो मैं तो ब्रिक्स लगाने वाला हूँ क्योंकि अपने पास सिल्क टच है बहुत। तो one two three four, four हो चुके हैं एंड फिफ्थ ब्लॉक आ जाएगा। तो बस हार्ड ब्लॉक लगा देना, कोबल स्टोन भी लगा सकते हो आप। तो अपने पास सिल्क टच है तो बहुत सारे स्टोन कलेक्ट कर लिए हैं मैंने एंड अपन जो है स्टोन ब्रिक्स लगाने वाले हैं। तो बस इसी तरह से आपको पूरा इसको कवर करना है। तो मैं इसको जल्दी से कवर कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो ये कंप्लीट हो चुका है एंड डॉग दिख रहा है मुझे एंड अपने पास शायद हड्डियाँ भी पड़ी हुई है, तो अपने पास एक भी डॉग नहीं है यार। तो इसको मैं टेम कर लेता हूँ। तो डॉग को टेम करने के लिए इसको हड्डी खिलाइए, खिलाते रहिए जब तक कि भाई इसको आपसे प्यार ना हो जाए, मतलब दिल दिल आ जाए। तो ओके ऑल राइट, तो ये हो चुका है टेम। अब इसको अपन सिट बैठा भी सकते हैं, दौड़ा सकते हैं, अपने पीछे पीछे आए गए हैं। तो मैं जाता हूँ जल्दी से एंड इसको अपने कासल में बिठा के आ जाता हूँ, बाद में इसको नेम देंगे। तो हमारा नया पपी है ये। ऑल राइट, सो नाइट थी तो मैं सो भी गया हूँ एंड सुबह हो चुकी है। अब अपने को क्या करना है, एक सिक्सटीन बाई सिक्सटीन करके इसको पूरा पैक करना है। तो सोलह ब्लॉक्स टोटल होने चाहिए, लंबाई में भी और चौड़ाई में भी। तो वो आपके ऊपर है कि आप किस तरह से करना चाहते हो, क्योंकि थ्री ब्लॉक अपन ने जगह छोड़ रखी है तो बिल्कुल सेंटर में तो नहीं होगा क्योंकि विषम संख्या आ रही है यहाँ पे सिक्सटीन ब्लॉक्स की, तो थ्री बीच में आ गए हैं। तो एक साइड पे सिक्स रहेगा और एक साइड पे सेवन रहेगा।
तो फटाफट से मैं लगा देता हूँ एक साइड पे सिक्स एंड एक साइड पे सेवन एंड उसको पूरा आपको पैक करना है सिक्सटीन बाई सिक्सटीन के थ्रू। तो अगर आप नहीं समझे हो तो एंड में मैं और बता दूंगा आपको। ऑल राइट गाइज, तो मैंने पूरा पैक कर लिया एंड सिक्सटीन बाई सिक्सटीन अगर किसी को समझ में नहीं आए तो अगर पूरा बनाने के बाद आप इसको गिनिएगा, ये सिक्सटीन होने चाहिए। तो थर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन ओके। और इस साइड में भी गिनिएगा, इसको सिक्सटीन होने चाहिए। तो आप चारों कॉर्नर गिन सकते हो, बाकी दो साइड में गिनोगे तो सामने तो सेम ही है वैसे भी। तो ऑल राइट डन एंड बीच में जो जगह छूट जाएगी जहाँ से आयरन गोलम्स गिरेंगे। तो अब अपने को क्या करना है, इसके एक यहाँ पे लगाना है ब्लॉक एंड अब आपको इसको चारों तरफ से डबल लेयर्स में कवर कर देना है। तो इसको मैंने पूरा कंप्लीट कवर कर दिया है एंड बोरिंग पार्ट है तो मैंने काट दिया है, कोई मतलब नहीं, वीडियो ज़्यादा ही लंबी हो जाएगी वैसे भी, पता नहीं कितनी लंबी होने वाली है, तो एंड में देखेंगे वो तो। एंड यहाँ से तोड़ने वाला हूँ मैं, क्योंकि ये अपने चेस्ट खुलने का इस साइड से रास्ता है, तो मैं मेन सारी चीज़ें इस साइड को फ्रंट मान के ही करूँगा। तो अब आपको तीन कॉर्नर्स पर सिक्स सेवन एट नाइन, तो थ्री बाई थ्री के ब्लॉक्स लगाने हैं, one two three four five six seven eight nine. All right, and एक छोड़ना है आपको कॉर्नर, क्योंकि ये जो तीन कॉर्नर हो गए यहाँ पर अपने विलेजर्स को रखेंगे अपन, एक कॉर्नर आप छोड़ दीजिएगा क्योंकि यहाँ से अपन वाटर सोर्स बनाएंगे। तो आपको एकदम सेंटर में खो तोड़ना है इसको एंड यहाँ पे लगाना है आपको एक ग्लास। राइट, तो तीनों में आपको यही करना है। यहाँ पे भी आपको सेंटर में तो नहीं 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 नहीं, एक तो ये साइड में टूट गया, सेंटर में तोड़ो, ग्लास लगाओ एंड इस पे भी आपको यही करना है, बिल्कुल सेम। ओके, तो यहाँ पे भी ग्लास, तो डन, ये हो चुका है डन। अब आपको क्या करना है, अब आपको लगाना है इसके, नहीं यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, तो दो दो ग्लास की जो हाइट्स पे आपको लगा देना है और इसके बीच में अपन रखने वाले हैं विलेजर्स को। तो सेम इस तरह से बना दीजिएगा एंड यहाँ पे आप विलेजर्स रखेंगे। तो जो सेंटर वाला ब्लॉक है तो मैंने बना दिया डन। तो जो सेंटर वाला ब्लॉक है इसमें चार विलेजर्स रखेंगे एंड जो कॉर्नर कॉर्नर वाला दोनों साइड पे हैं वहाँ पे रखने आपको आठ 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 विलेजर्स। तो टोटल हो जाएंगे आठ आठ सोलह और चार बीस। तो सेंटर वाले में चार आ जाएंगे और कॉर्नर कॉर्नर पे आठ आठ। तो अब मैं फटाफट से विलेजर्स की व्यवस्था करता हूँ, सबसे टफ पार्ट है। तो विलेजर्स ग्रो होंगे उसमें टाइम लगेगा, थोड़ा वेट भी करना पड़ेगा मुझे। एंड इस एरिया को ज़रूर पैक कर लीजिएगा क्योंकि आप गिरने वाले हो यहाँ से बहुत बार, तो नहीं गिरना चाहते तो पैक कर लीजिएगा, आपके ऊपर है।
ऑल राइट गाइस, पता नहीं सकता मुझे कितनी मेहनत लगी है यार। तो लास्ट एक विलेजर को और ले जाना है, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद एक सिंपल सी ट्रिक लगी है मुझे हाथ में। तो आपको सिर्फ बाहर तक रेल लानी है एंड वहाँ पे आपको अपनी माइन कार्ट लगानी है एंड विलेजर्स को धक्का दे के ले जाना है। तो शुरू में तो काफ़ी मेहनत हुई थी एंड इसको धक्का दे के ले जाइए, खोलिए, धक्का दीजिए, कार्ट में बैठ गया एंड सीधा पहुँचाइए इसको ऊपर। जाना भाई जाना, और शिट शिट वापस चला गया। तो शुरू में तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी एंड अलग अलग तरीके मैंने ट्राई किए, बट एंड में यही तरीका सबसे बेस्ट था। गेट खोलिए सीधा कार्ट में और सीधा कार्ट से अपनी जगह पे। तो आठ विलेजर्स इस वाले में और चार उस वाले में डन है। एंड लास्ट आप कार्ट ये जो रेलवे है इसको चेंज करते रहिए। एंड सबसे बेस्ट तरीका है यहाँ पे लगा दीजिए इसको, क्योंकि मैं शुरू शुरू में क्या करता, डायरेक्ट माइन कार्ट के थ्रू ही इनको अंदर डाल रहा था, तो कार्ट तोड़ने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। तो इस तरह से करना है आपको। एंड अब जाना है आपको इसके ऊपर, ताकि आप इसको धक्का दे के ले जाइए, मारिएगा मत भाई, मर भी जाते हैं मेरे दो तीन विलेजर मर भी गए इस तरह से कार्ट निकालने के चक्कर में शुरू शुरू में। उसके बाद तो ही मैंने ये आइडिया निकाला एंड बेस्ट था ये। इसको थोड़ा थोड़ा धक्का दीजिए एंड अंदर। तो सारे पैक है, आठों हो चुके हैं भाई, बता नहीं सकता कितना टाइम लगा है मुझे, ऑलमोस्ट फोर टू फाइव आवर्स लगे हैं मुझे टोटल विलेजर्स को यहाँ लाने में। बहुत परेशान किया है, बहुत ज़्यादा। तो आपको भी पता ही है भाई, एक तो यार विलेजर्स को ले कुछ होना चाहिए यार, अपनी बात मानने ये जैसे सिट स्टैंड डॉग्समैन पेट्समैन आता है ना, वैसे ही यार ये कुछ तो होना चाहिए, बात ही नहीं मानते यार। ओके तो फाइनली यार बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं कि विलेजर्स का काम कर दिया है मैंने। एंड आपको लगाना है इनके जस्ट ऊपर ग्लास, ताकि ये कूदे ना, क्योंकि ये इनके जो पैरों में है अपन पानी डालने वाले हैं, तो बहुत ज़्यादा कूदेंगे अगर आप ऊपर नहीं लगाओगे ग्लास तो। तो साइड साइड के तोड़ दीजिए एंड सब में आपको ऐसा ही करना है, बिल्कुल ग्लास लगाना है ऊपर। ऑलराइट, तो जो सबसे टफ पार्ट था ना यार, वो अपन ने कंप्लीट कर लिया है। तो अब चीज़ें आसान होनी चाहिए मेरे हिसाब से। तो बहुत ज़्यादा टफ पार्ट था, बहुत ज़्यादा। तो अपने पास तीन विलेजर्स बचे हैं, सारे बेड्स तोड़ लीजिए। आगे का कोई भी प्रोसीजर करने से पहले अगर आप भी ये iron farm बना ही रहे हो तो सारे बेड्स तोड़ लीजिए, ताकि कोई और लिंक ना हो सके इन बेड से, अपने जो विलेजर्स वहाँ पे वो इससे लिंक ना रह सकें। तो सारे आसपास के बेड तोड़ लीजिए। एंड then आपको क्या करना है, इन विलेजर्स को मारना पड़ेगा, सैडली मारना ही पड़ेगा आपको इनको, क्योंकि अगर आप इन विलेजर्स को नहीं मारते हो और आप वर्क स्टेशन लगाते हो तो ये उस वर्क स्टेशन से लिंक हो सकते हैं, तो अपना iron farm का काम ख़राब कर देंगे। तो सैडली बहुत दुख के साथ मुझे मारना पड़ेगा इन विलेजर्स को। सॉरी यार, I am so sorry, but जाना पड़ेगा तुम्हें यहाँ से।
सी यू सून, जल्दी आप छोटे बेबी बन के आओगे हमारे पास वाले विलेज में, ऐसी आशा है मुझे। And so I am so sorry, दिल से सॉरी एंड सीधा दिल पे ख़त्म, गेम ओवर। बहुत सैड पार्ट था ये, बट आपको करना ही पड़ेगा। एंड now cats फालतू परेशान कर रही है। तो ये काम हो चुका है, बेड्स मैं बाद में उठा लूँगा यहाँ से। नाउ एक और टफ पार्ट है जो आपको करना पड़ेगा, यहाँ से ग्लास तोड़ना है एंड यहाँ पर आपको वाटर प्लेस करना है। तो मैंने स्प्लिट कंट्रोल ऑन किया है ताकि थोड़ा मैं एक्यूरेसी के साथ वाटर प्लेस कर सकूँ, क्योंकि यहाँ पे वाटर प्लेस करना बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है। तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे क्या करना है, बाकी मैं कर दूँगा वाटर प्लेस धीरे धीरे करके, कैसे न कैसे करके। तो थोड़ा अगली होने वाला है बट निपटा देंगे अपन। राइट, तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे चार बंदे ही है तो यहाँ जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पे और नहीं नहीं इसके लग रही है, मर नहीं जाए यार वापस, अब मैं नहीं ला पाऊँगा विलेजर्स को। I am just tired. Okay okay सही हो गया, थोड़ी सी खाली जगह देख के आपको लगा देना है, हो जाएगा काम। बट थोड़ा सा टफ होने वाला है, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है। एंड ये पानी देखा वो तो बंद ही नहीं हो रहा है। एक सेकेंड, स्प्लिट कंट्रोल मेरे सेट ही नहीं होते एक तो, वो थोड़ा एक्यूरेसी से काम होता है ना इसलिए। ऑल राइट it's packed. तो मैं फटाफट से फटाफट से क्या थोड़ा सा टाइम लगेगा बट सब मैं वाटर सोर्स ऐड कर देता हूँ। ओके गाइज, तो मैंने तीनों के अंदर जो है पैरों में पानी डाल दिया है, एक बकेट पूरा। एंड एक गड़बड़ भी हो गई थी, मैं बेड्स लगा रहा था, मुझे लग रहा था रिकॉर्ड हो रहा है बट रिकॉर्ड नहीं हो पाया था। तो मैं आपको बता देता हूँ किस साइड से किस तरह से बेड लगाने हैं आपको। तो आपने जो सेंट्रल लाइन है, जो थ्री बाई थ्री का एरिया, उसको छोड़ना है आपको। उसके बाद आपको क्या करना है, थ्री लेयर ऊपर जाना है एंड डबल लेयर की आपको पूरा बॉक्स बना देना है इसको। एंड then आपको उसके ऊपर बेड्स लगा देना है। तो इस तरह से बेड्स लगेंगे, टोटल सेवन बेड्स तो यहाँ से हैं। कहीं से ये जो सेंटर वाला बेड है ये मैंने फर्स्ट बेड लगाया था एंड बेड लिंक होने चाहिए, इसके ऊपर ग्रीन आना चाहिए। तो सेवन इस साइड, सेवन उस साइड एंड थ्री थ्री दोनों बीच में आ जाएंगे। तो हो गए ट्वेंटी। इस तरह से आपको लगाने हैं। थर्ड लेयर पे आपको लगाने हैं इनको। तो थ्री ब्लॉक्स रखिएगा, टू ब्लॉक्स तोड़ दीजिएगा एंड उसको फिर राउंड करके डबल राउंड डबल राउंड कर दीजिएगा इस तरह से। आप जैसा आप देख पा रहे हो। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर दीजिएगा। वैसे इजी है, कुछ दिक्कत नहीं है। डबल ब्लॉक का आपको पूरा राउंड बनाना है, पूरा चारों तरफ बनाना है। तो मैं इसको तोड़ लेता हूँ एंड फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आए इस पार्ट में तो कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि यार मिस हो गया मेरे से रिकॉर्ड करना। तो वैसे इजी है, कुछ दिक्कत नहीं होने वाली है। ऑल राइट, तो ये देखिए one two and third layer था वो ऊपर, और उसके ऊपर अपने को बेड रखने हैं। तो टोटल ट्वेंटी बेड ही आएंगे। एंड मेरी जो पिकेक्स है वो भी ख़त्म हो गई है, तो सामान भी सारे ख़त्म हो गए हैं। तो मैं जाता हूँ जल्दी से पिकेक्स लेके आता हूँ एंड कुछ और ज़रूरी सामान है वो भी लेके आता हूँ। ओके गाइस, तो मैं वापस आ चुका हूँ एंड फ्लेचिंग टेबल लेके आया हूँ, क्योंकि अब हम इन्हें वर्क स्टेशन देने वाले हैं, इनका काम देने वाले हैं ताकि ये वर्क करें और आयरन गोलम स्पॉन हो। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तीनों सामने दिखने चाहिए एंड यहाँ पे रखिए फ्लेचिंग टेबल एंड वो देखिए वो लिंक हो रहा है उस साइड पे बंदा, तो आपको इसको तोड़ना है, देखना है कौन सा बंदा लिंक हो रहा है एंड वहीं पे जाना है आपको एंड एक ग्लास तोड़ना है। तो इसको तोड़िए एंड यहाँ पे रखिए। तो चार बंदे हैं उसमें, तो आप ऊपर वाले चारों तोड़ सकते हैं एंड जो टॉप वाला है उसको कभी मत तोड़िएगा एंड बाकी तो आपको नीचे वाले भी तोड़ने पड़ेंगे, तो पानी का ध्यान रखना पड़ेगा आपको। एंड मैं इसको तोड़ लेता हूँ फटाफट से, ये रह गए थे। तो ऑल राइट, it's done. तो आपको ऐसे ही करना है। तो मुझे एक्स से तोड़ना पड़ेगा, जल्दी टूटेंगे ये वापस। तो इसको रखा है अपन ने यहाँ पे एंड उस साइड पे बंदा जो ग्रीन आते ही आपको पता चल जाएगा कि कौन सा बंदा लिंक हुआ है इस वर्क स्टेशन से। तो आपको जाना है, कोई सा भी तोड़िए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लिंक हो जाएंगे वो। ये देखिए, तो आपको सारा ऐसा ही करना है, पूरे बीस में आपको ऐसा करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि कौन सा बंदा कहाँ लिंक हो रहा है ताकि आप सही वर्क स्टेशन लगा सको सही जगह पर। तो काफ़ी ज़रूरी है ये, तो इसी तरह से करना पड़ेगा, थोड़ी मेहनत तो लगेगी। तो इसी तरह से मैं करने वाला हूँ। अगर आपको पानी नीचे वाले ब्लॉक पर लगाना है तो कैसे लगाना है, इस साइड से जाइएगा थोड़ा साइड में एंड यहाँ से ब्रेक करिएगा एंड रख दीजिएगा, तो आप पानी के बहाव में बहेंगे भी नहीं एंड आपका काम भी हो जाएगा। तो नीचे भी लगाने ही पड़ेंगे आपको जहाँ पे आठ विलेजर्स हैं तो। ऑलराइट, तो आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में एक आयरन गोलम स्पॉन हो चुका है, मीन्स कि हमारा iron farm बिल्कुल वर्क करने वाला है, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है एंड इस बार वर्क करेगा ही करेगा। तो आयरन गोलम देखिए बिल्कुल ऊपर लेज पर स्पॉन हुआ है, तो यहाँ पे भी इसका आगे जुगाड़ होगा, बट अभी मैं वर्क स्टेशन निपटा देता हूँ। ओके गेमर्स, तो मैंने सारे वर्क स्टेशंस लगा दिए हैं, कनेक्ट सारे लिंक हो चुके हैं। एंड अब आपको क्या करना है, जो भी एक कॉर्नर में जगह है वहाँ पे अपना ब्लॉक लगा दीजिए। अगर आप कॉबल स्टोन यूज़ कर रहे हो तो वो लगा दीजिए, ब्रिक यूज़ कर रहे हो तो वो भी लगा सकते हो, जो भी आप यूज़ कर रहे हो। तो चारों तरफ आपको इस तरह से लगाना है।
कॉर्नर कॉर्नर्स पर, ताकि ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये जो आयरन गोलम है ये यहाँ पर स्पॉन ना हो इनके ऊपर, तो ये काफ़ी ज़रूरी है। अगर आप ऐसा कर नहीं करोगे तो आयरन गोलम इनके ऊपर स्पॉन हो जाएंगे एंड हमारा iron farm वर्क सही से नहीं करेगा। करेगा तो है बट उतना एफिशिएंट नहीं होगा। तो अब आपको क्या करना है, अब जो स्लैब्स लेके आए हैं अपन, उन स्लैब्स को रखना है इन पूरे र-, पूरा जो ब्लॉक्स हैं सबके ऊपर पूरा। एंड अपन ने जो यहाँ पे इन ब्लॉक्स पे भी रखना है जो अपन ने वर्क स्टेशन के यहाँ पे रखे हैं खाली जगह पे, तो यहाँ पे रखिए। एंड इसको पूरे को आपको सारे ब्लॉक्स पे लगाना है पूरी दीवार पर। तो इट्स डन कंप्लीट, मैंने लगा दिए सारे। तो आपको भी ऐसे ही लगाना है, काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेगी मुझे पता है, बट वर्थ है क्योंकि ये वर्क करने वाला है। एंड अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर एक लेयर और बनानी है, सेम सिक्सटीन बाई सिक्सटीन जो आपने नीचे बनाया है, बैठिए जस्ट बेड के ऊपर लगा दीजिए एंड एग्जैक्ट सेम लगा बनाना है आपको जैसा कि नीचे बना हुआ है सिक्सटीन बाई सिक्सटीन का। एंड उसके ऊपर तो मैं फटाफट से बना देता हूँ एक बार इस तरह से। ओके, तो उससे पहले आपको क्या करना है, ये जो वर्क स्टेशन है इसके ऊपर आपको ग्लास लगाने हैं, तो ताकि इसके ऊपर भी जो है आयरन गोलम स्पॉन ना हो सके, कहीं भी स्पॉन हो सकते हैं आयरन गोलम, इसलिए हमें पूरा प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। तो ये जो वर्क स्टेशन है सिर्फ इन्हीं इन्हीं के ऊपर लगाना है आपको। वन टू फोर लगेंगे टोटल, थ्री एंड एक लगेगा इस साइड पे। एंड आप चाहो तो टॉर्च लगा सकते हो, मैं लगा रहा हूँ ताकि विलेजर्स खुश रहें यार एकदम। अब इनकी ज़िंदगी यहीं बीतने वाली है, बिल्कुल इसी के अंदर काम करते करते मरेंगे भी नहीं, अमृतत्व का वरदान मिल चुका है इन्हें। तो काफ़ी कठिन लाइफ होने वाली है, तो अंधेरे में ना गुजरे बस इतना तो कर ही सकते हैं अपन। तो टॉर्च लगा सकते हो आप, अच्छा लगेगा विलेजर्स को। तो सेम आपको तीनों वर्क स्टेशंस पे करना है ये, and torch done. Alright guys, तो मैंने ऊपर भी सेम सिक्सटीन बाई सिक्सटीन और एक लेयर की दीवार बनानी है आपको साइड में। नीचे जो आपने दो लेयर की बनाई थी, दो ब्लॉक्स की, तो आपको ऊपर जो है एक ब्लॉक की बनानी है, ये ध्यान रखिएगा। सेम जगह छोड़नी है थ्री बाई थ्री की, एग्जैक्ट सेम बनाना है, बस एक चेंज है ब्लॉक का, एक ब्लॉक की दीवार बनेगी। और यहाँ पे कॉर्नर पे ब्लॉक लगेगा एंड दोनों एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, इस तरह से आपको चारों कॉर्नर्स पर ब्लॉक लगाने हैं। तो एक यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे, सेम, क्योंकि यहाँ पे अपन पानी जो अपना वाटर होने वाला है वो डालने वाले हैं, तो ज़रूरी है ये।
इससे अपना जो वाटर का फ्लो सही बनेगा एंड ये गलत बन गया है, इसको तोड़ देते हैं। ये वन टू ओके, तो इट्स डन. अब क्या करना है आपको, सेम स्लैब्स लगाने इन पूरे के ऊपर, पूरी बाउंड्री के ऊपर, ताकि आयरन गोलम इनके ऊपर स्पॉन ना होए। तो सेम करना है आपको, समझ ही गए होंगे आप। ऑलराइट, तो ये कंप्लीट हो चुका है। अब आपको जो है साइन बोर्ड लगाने हैं ताकि वाटर का जो है फ्लो है वो नीचे ना जा सके वाट पानी, क्योंकि एट ब्लॉक तक पानी जाता है तो सही नहीं रहेगा। तो एक बार तो मैं लगा रहा हूँ साइंस, अगर सही नहीं होंगे तो मैं आपको वापस अपडेट दे दूंगा इसी वीडियो के अंदर कि आपको कैसे लगाने हैं, क्या है। क्योंकि यार ये लास्ट वाला मुझे सही नहीं लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे पानी रुक सकता है। तो यहाँ पे अगर आकर आयरन गोलम खड़े हो गए तो अपना फार्म सही से वर्क नहीं करेगा। तो एक बार तो आपको बनाना बिल्कुल ऐसे ही है, वो लास्ट वाले की ही दिक्कत है। तो मैंने स्प्लिट कंट्रोल ऑन किया ताकि थोड़ा सा एफिशिएंटली काम कर सकूं। एक और लगाना है आपको थ्री, तो लगेगा ऐसे ही सेम, बस वो लास्ट वाला है उसको मुझे देखना पड़ेगा कैसे हटा सकता हूँ उसको मैं, क्योंकि मैंने उसको तोड़ा था सारे टूट गए थे एंड इसके ऊपर भी नहीं लग रहा था। नीचे वाला जो फेंस है, साइन बोर्ड सॉरी फेंस क्या, तो इस तरह से कुछ लगेगा। सेम आपको नीचे वाले जो फ्लोर है वहाँ पे भी बनाना है। तो इसको तोड़ लेते हैं। ऑल राइट, इट्स डन. देखता हूँ मैं इसमें क्या चेंजेस कर सकता हूँ। सेम आपको यहाँ पे भी करना है। अब बारी आती है पानी की, टफ पार्ट एक और। तो मैं बहुत सारी बकेट्स बना के लाया हूँ, जितना आयरन था सारा यूज़ कर लिया, क्योंकि यार बार बार दो वाटर बकेट डालो और फिर जाओ, नहीं वाटर सोर्स भी बना दिया अपन ने ऊपर ही। तो देख सकते हो कितनी सारी बकेट्स है अपने पास। तो आपको क्या करना है, एक लेयर बता देता हूँ मैं कैसे करना है, बाकी आप चारों तरफ सेम करना है आपको। तो किसी भी एक कॉर्नर से स्टार्ट करिए, मैं करने वाला हूँ इस कॉर्नर से। एंड ये जो कॉर्नर है इसके पास वाला एक ब्लॉक लेफ्ट और राइट दोनों साइड को छोड़ के सारे ब्लॉक्स में आपको एक एक वाटर बकेट पानी डालना है। समझ गए आप? समझ ही गए होंगे। तो इस तरह से आपको एक यहाँ पे एंड स्प्लिट कंट्रोल से आप थोड़ा एफिशिएंटली वर्क कर सकते हो। मेरे ज़्यादा सेट नहीं होता बट एफिशिएंट बहुत है। तो इस तरह से देखता हूँ कितना यहाँ से कर सकता हूँ, अब नहीं कर सकता। तो ये जो सेंटर में ब्लॉक पड़ा हुआ ना, इसके जस्ट पास वाला राइट साइड में भी और लेफ्ट साइड में, इन दो पे आपको वाटर बकेट नहीं डालना है, उसके अलावा पूरे में डालना है। सेम यही प्रोसेस करना है आपको, स्टार्टिंग करना है ऊपर से, ब्लॉक के ऊपर से। तो आखिरी फोर फाइव कितने चाहिए अब, फोर और चाहिए, तो एक यहाँ पे थ्री और चाहिए होंगे क्योंकि लास्ट वाले पे अपने नहीं लगाना है वाटर बकेट। तो नेक्स्ट यहाँ पे एंड एक और लगाना है, नहीं यहाँ पे मत लगाना, ये जगह छोड़नी है आपको, समझ गए होंगे आप। ओके तो डन। अब आपको सेम प्रोसेस बाकी के चारों जो दीवारें बची है वहाँ पे भी करना है। ऑलराइट, तो आप जैसे ही कंप्लीट होगा आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। वाटर का फ्लो बिल्कुल सेंटर में जाना चाहिए ताकि आप जैसे इस आयरन गोलम स्पॉन हो सीधे इस खड्डे में गिरे। ऑलराइट, तो इस फ्लोर का काम हो चुका है। अब हमें जाना है। देखिए अब कुछ भी नहीं कर रहा हूँ मैं, ऑटोमेटिक जा रहा हूँ। एंड वो जो ब्लॉक है वहाँ पे कुछ मिस्टेक लग रही थी, उसको मैं सही करता हूँ एक बार। ओके, तो मैंने ओक साइन सही कर दिए हैं। जो नीचे वाला ओक साइन है अगर आप उसके ऊपर लगाओगे तो कुछ इस तरह से लगेगा, उसके आगे दो लगाने हैं एंड फिर साइड में तीन तीन लगा देने हैं। तो ये सही है, इस तरह से लगाना है आपको ओक साइंस। यहाँ पे भी मैंने पानी का काम कर दिया है। यहाँ पे आपको जो एक कॉर्नर बचा था वहाँ पे एक ब्लॉक लगाना है, फिर उसके ऊपर से पानी स्टार्ट करना है। तो पानी स्टार्ट करना है एंड ये जो वर्क स्टेशन बने हुए हैं इसके एक ब्लॉक पहले रुक जाना है एंड फिर इस वर्क स्टेशन के पूरे यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है आपको, फिर सेम प्रोसेस चारों तरफ करना है। तो इस ब्लॉक को छोड़ना है, इस पूरे को छोड़ देना, फिर यहाँ से स्टार्ट करना है। तो इस तरह से आपको करना है। एंड ये आयरन गोलम अब यहीं खड़ा रहेगा जब तक मैं ग्लासेस नहीं तोड़ूंगा। तो आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे, सेम तरीका है, वाटर फ्लो होना चाहिए बिल्कुल सेंटर में। एंड अब तोड़ने वाले हैं अपन हम यहाँ से ग्लासेस, क्योंकि अगर अपन ने लावा डाल दिया तो उसके बाद अपन जो है इनको तोड़ नहीं पाएंगे। तो अब ये आयरन गोलम अपने ऊपर गिरने वाला है भाई, तगड़ा ही सीन होने वाला है। ऊपर मत गिर जाना, हाँ नीचे मत देख भाई, ऊपर मत गिर जाना बस। तो नहीं गिरा, नहीं गिरा, बच गए बच गए। तो अब इसको यहाँ से बाहर निकालना पड़ेगा। एक बार मुझे यहाँ से ग्लासेस तोड़ने पड़ेंगे, तो इसको मैं बाहर निकाल देता हूँ। फिर एक आयरन गोलम नीचे भी घूम रहा है, नीचे स्पॉन हो गया था, तो इन दोनों को मुझे मारना पड़ेगा, तभी जाके अपना iron farm वर्क करेगा। तो बाद में मारेंगे, एक बार मैं लावा और यहाँ का सारा काम कर देता हूँ। तो मैं लावा और थोड़ा कैम्प फायर लेके आ जाता हूँ। ओके, सो अब अपने को क्या करना है, सेकंड जो ग्लास है यहाँ से अपने को थ्री एंड इसके आगे फोर फाइव, जस्ट आगे सिक्स एंड एक लेयर और लगानी है, टोटल नाइन ओक साइंस लगेंगे।
अब बारी है लावा की, तो ऑक्साइन नहीं जलते हैं लावा से, जो अपने लास्ट iron farm बनाया था उसमें पता चल गया। तो आपको यहाँ बिल्कुल सेंटर में लगाना है एक ग्लास एंड then बिल्कुल सेंटर में आपको जो है लावा रखना है। तो यहाँ पे अपन रखने वाले हैं लावा। ओके, इसको तोड़ लीजिए एंड इससे पहले कि बाहर आए इसको यहाँ ऊपर से बंद कर लीजिए। नहीं, यहाँ से बंद करने की ज़रूरत तो नहीं है, बट एक बार कर दिया है मैंने फॉर सेफ्टी मेजर्स। तो ओके, तो लावा का काम हो चुका है। अब यहाँ पे आप नीचे कैंप फायर रख दीजिए, अगर नहीं रखोगे तो भी चल जाएगा, कोई इशू नहीं है, बट कैंप फायर रख दोगे तो थोड़ी कैट्स कम पड़ जाएंगी, बाकी बहुत ज़्यादा कैट्स स्पॉन होने वाली है, तो ज़रूरी है कैंप फायर लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत इजी रेसिपी है, ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए होगा इसके लिए भी। तो कैंप फायर मैं सारे लगा देता हूँ, नो नो कैंप फायर चाहिए होंगे आपको। ऑल राइट, इट्स डन. इसको पैक कर देते हैं, मेरे हिसाब से कंप्लीट है पूरा काम। बस अब ये अच्छे से वर्क करने लग जाए। ओके, तो यहाँ पे हो गया एंड इट्स पैक्ड. अब ये धुआं भी ज़्यादा रहेगा ऊपर, थोड़ी कैट्स स्पॉन तो होगी बट कम होगी, थोड़ा फ़र्क पड़ जाएगा, पता नहीं कुछ पड़ता तो है, देखते हैं क्या फ़र्क पड़ता है। सो, यहाँ इसके अंदर जो भी आइटम है ले लेता हूँ मैं, देखते हैं वर्क करता है कि नहीं करता है। मैं आपको पूरा बताऊंगा एंड में वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। पहले अपने को क्या करना पड़ेगा, इन आयरन गोलम्स को मारना पड़ेगा भाई, इनका खात्मा करना ही पड़ेगा। तो आयरन गोलम को मारने के लिए बेस्ट है थोड़ा सा हाइट पे चले जाओ, बाकी अगर ज़मीन पे इनके साथ फाइट की तो ये छोड़ेंगे नहीं आपको बिल्कुल। तो यहाँ से सीधा खींच के तीर मारिए एंड देखिए ये कितना गुस्से में आया। नीचे होते तो भाई आप ख़त्म थे। लगी नहीं, तीर नहीं लगी, नहीं नहीं बच गया, ख़त्म। ओके, तो सेम उसको भी मारना है, तो वो थोड़ा दूर है तो यहीं से एक काम करते हैं, यहीं से मारते हैं। पर यार वो तो दो एरो में मर गया था, ये नहीं मर रहा यार, जल तो रहा है पूरा, क्योंकि अपने जो बो है धनुष है उसके अंदर फ्लेम लगी हुई है, आग लगी हुई है। तो ओके, तो अपन नीचे आ गए। नहीं नहीं, देख लिया देख लिया देख लिया, मुझे लगा दूर था नहीं देखेगा, बट पीछे पड़ गया अपने। थोड़ा सा दूर भागते हैं एंड अब लगाते हैं यहाँ से निशाना। भाई क्या तेज़ से दौड़ रहा है, ख़त्म। तो आयरन मैन दोनों ख़त्म हो चुके हैं। आयरन मैन, आयरन गोलम, कुछ भी बोलो भाई, आयरन ही है। तो ऑल राइट गाइज, यहाँ पे देखते हैं अपन स्पॉन हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। ओके, तो आयरन गोलम स्पॉन हो रहा है, सामने देखिए आप। हो कितनी खुशी मिल रही है यार मुझे, सीधा गया नीचे भाई, बता नहीं सकता कितनी खुशी मिल रही है यार।
ओके तो मैं तो ऐसे ही घूम के आया, तब तक एक और आयरन गोलम स्पॉन हो चुका है। भाई जबान भी लड़खड़ा रही है मेरी यार, कितनी खुशी हो रही है। तो 41 आयरन्स मिल चुके हैं हमें भाई साहब, गजब। आयरन गोलम स्पॉन हो रहे हैं, iron farm वर्क कर रहा है एंड ये जल रहा है एक और आयरन गोलम, तो एकदम 100% वर्किंग है। तो अगर आप बनाना चाहते हो ज़रूर बनेगा। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, बहुत एफर्ट लगा है तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।